Hi, this is N H Green from Green English. आज हम Narration में INTERROGATIVE sentences को चेंज करना सीखेंगे। INTERROGATIVE sentences जो होते हैं दो तरह के मेनली होते हैं, एक यस नो जो क्वेश्चंस होते हैं और दूसरा डब्ल्यू एच क्वेश्चंस होते हैं। यस नो क्वेश्चंस में क्वेश्चंस का जवाब जो होता है हाँ या ना में होता है, इसलिए ये यस नो कहते हैं। जैसे are you student, तो आपका जवाब या तो यस होगा या तो नो होगा। ऐसे क्वेश्चंस जो होंगे वो ऑक्सिलियरीज वर्ब या हेल्पिंग वर्ब से शुरू होते हैं, जिसमें is, are, am, was, were, has, have, had, shall, will, इस तरह के वर्ड से वर्ब से शुरू होते हैं। और दूसरे तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं डब्ल्यू एच वर्ड से जो शुरू होते हैं, जिसमें आपका वेयर, why, when, how, इस व्हाट, इस तरह के जो है वर्ड से वो शुरू होते हैं। ओके, तो सबसे पहले हम यस नो क्वेश्चंस जो होते हैं उन्हें चेंज करना सीखेंगे। मैंने एक एग्जांपल Direct speech में ऑलरेडी लिख दिया है, he said to me are you ready. तो यहाँ लास्ट में इंट्रोगेशन मार्क्स है जो बता रहा है कि ये इंट्रोगेटिव है और प्लस ये आपका वर्ब से शुरू है, हेल्पिंग वर्ब से शुरू है। तो इसमें रिपोर्टिंग वर्ब में जो हम चेंजेस करते हैं, अगर यहाँ पे ऑब्जेक्ट हो तो उस कंडीशन में आस्क्ड ऑब्जेक्ट यहाँ टू नहीं लगाते हैं, इंक्वायर्ड और इंक्वायर्ड आई से भी हो सकता है, ई से भी इंक्वायर्ड लिखेंगे और यहाँ पे ऑफ का इस्तेमाल करेंगे अगर ऑब्जेक्ट होगा। अगर ऑब्जेक्ट नहीं होगा तो आस्क्ड और इंक्वायर्ड के बाद हम ऑफ का इस्तेमाल नहीं करेंगे, इंक्वायर्ड तक रहेगा। इन्वर्टेड कॉमास को हटाएंगे, वहां पे हम इफ या वेदर का इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद रिपोर्टेड स्पीच के सेंटेंस को, क्वेश्चन सेंटेंस को हम क्या करेंगे, स्टेटमेंट में चेंज करके अगर जरूरत होगी तो टेंस चेंज करेंगे, बाकी सारे रूल्स वैसे ही होंगे। तो इसे बनाते हैं हम, तो ये हो जाएगा he said to me की जगह हम he asked me या he inquired of me, he inquired of me. यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमास हटा के डैट बिल्कुल नहीं लगाएंगे, तो हम इफ या वेदर लगा देंगे, दोनों में से कोई एक लगा सकते हैं। स्टेटमेंट में हम इसे चेंज करेंगे तो ये है are you ready. Are you ready में ये वर्ब है, ये आपका सब्जेक्ट है और ये आपका अदर वर्ड्स है, अदर वर्ड्स है। तो जब इसे हम स्टेटमेंट बनाते हैं, स्टेटमेंट जब इसे हम बनाएंगे, ओके, तो सबसे पहले हम सब्जेक्ट करेंगे, फिर वर्ब करेंगे, फिर अदर वर्ड्स करेंगे। तो ये क्या हो जाएगा, you are ready. ये ऐसे चेंजेस हम कर देंगे। ओके, तो अब you are ready हमारे पास हो गया। तो अब you are ready को हम यहाँ पे चेंज करेंगे, You जो है सेकेंड पर्सन है, सेकेंड पर्सन को हम ऑब्जेक्ट रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट से चेंज करते हैं, तो मी है तो मी यहाँ पे यू यानी यू मी में चेंज होगा, तो पर्सनल इसका जो प्रोनाउन होगा वो आई हो जाएगा, तो यहाँ पे हम आई लिखेंगे। आर जो है यहाँ पे सेड है, पास्ट टेंस है, तो ये वॉज में चेंज हो जाएगा, I was ready. Okay, अगर यहाँ पे are you ready की जगह हम लिख दें do you go, do you go, okay, do you go, same same यहाँ पे रहेगा, he asked या इंक्वायर्ड ऑफ, ये इंक्वायर्ड ऑफ ये आस्क मी, if या वेदर लगाएंगे, इसे चेंज करेंगे हम स्टेटमेंट में, तो do you go का स्टेटमेंट हो जाएगा you go. Okay, you go को चेंज करेंगे, यू मी के हिसाब से आई हो जाएगा और गो ये आपका सिंपल प्रेजेंट टेंस है, यहाँ पास्ट टेंस है रिपोर्टिंग वर्ब में, इसलिए यह चेंज होके यह चेंज होगा सिंपल पास्ट में, तो गो का वेंट हो जाएगा। ओके, कोई प्रॉब्लम? अब यहाँ पे अगर हम do you go को did you go कर देते हैं, did you go, okay, he asked inquired of me if whether, did you go को हम स्टेटमेंट में चेंज करेंगे तो ये सिंपल पास्ट टेंस है, तो सिंपल पास्ट टेंस का जो स्टेटमेंट होता है उसमें वर्ब टू का हम इस्तेमाल करते हैं, यहाँ पे डिड लगा हुआ है, तो ये हो जाएगा you went. अब you went जो है ये सिंपल पास्ट टेंस, अगर यहाँ पास्ट टेंस हो तो simple past tense past perfect में चेंज हो जाता है, तो he asked या inquired of me if whether I went जो हो जाएगा हैड गॉन हो जाएगा। ओके, अब डब्ल्यू एच क्वेश्चंस को हम देखते हैं। अब डब्ल्यू एच क्वेश्चंस को जो है हम चेंज करना सीखेंगे। डब्ल्यू एच क्वेश्चन में एक एग्जांपल है हमारे पास, he said to me how will you go. ये पार्ट जो है यहाँ पे सेड टू है, सेम सेम सेड टू को हम आस्क आस्क्ड के साथ टू नहीं लगेगा और ऑब्जेक्ट या इंक्वायर्ड ऑफ आई से या ई से लिखा हुआ रहने देंगे। वैसे इंक्वायर्ड ऑफ बहुत कम ही लिखा जाता है डब्ल्यू एच वर्ड्स में, तो यहाँ पे आस्क्ड में और ये क्वेश्चन जो वर्ड्स होंगे बिल्कुल क्वेश्चन वर्ड्स वैसे ही उतर जाएंगे और इन्हें जो है हम स्टेटमेंट में चेंज कर देंगे। यहाँ पे डैट का इस्तेमाल नहीं करेंगे, डैट की जगह हम क्वेश्चन वर्ड्स को लिख देंगे। तो जैसे he said to me है तो ये हो जाएगा he asked me इन्वर्टेड कॉमास को हटाएंगे, यहाँ पे कोई भी हम डैट या if whether या if whether जो है इस्तेमाल नहीं करेंगे, क्वेश्चन वर्ड्स को डायरेक्ट लिखेंगे। तो क्वेश्चन वर्ड्स हो जाएगा how, he asked me how. अब will you go को पहले चेंज करेंगे स्टेटमेंट में, हाउ को हटा के will you go को चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा you will go. अब you will go को you will go जो है सेंटेंस uh, उसको हम बदलेंगे। यहाँ पास्ट टेंस है रिपोर्टिंग वर्ब में, तो ये चेंज हो जाएगा, विल जो है वुड में चेंज हो जाएगा, तो ये हो जाएगा how you मी के हिसाब से चेंज हो जाएगा, तो how I would go हो जाएगा। ओके, ये बिल्कुल इसमें बिल्कुल इजी है, कोई बहुत भारी नहीं है ये। अगर यहाँ पे हम लिख देते हैं he said to me where does where does she go, okay, where does she go। तो यहाँ पे सबसे पहले जब हम इसे चेंज करेंगे, he said to me where does she go, same same he asked me, how की जगह हम क्या इस्तेमाल करेंगे यहाँ पर, वेयर इस्तेमाल करेंगे। ओके, अब डज she गो को चेंज करेंगे स्टेटमेंट में तो ये हो जाएगा she goes होगा। ये सिंपल प्रेजेंट टेंस है, यहाँ रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस है, तो ये चेंज होगा सिंपल पास्ट में, तो she goes जो है ये she went में चेंज हो जाएगा, तो वेयर she went. Okay, अगर यहाँ पे डज की जगह डिड होता तो यहाँ पे she went इसका स्टेटमेंट बनता और ये चेंज होता पास्ट परफेक्ट में, जो she had gone होता, तो यहाँ पे she had gone हम कर देंगे। ओके, जि, जितने भी डब्ल्यू एच वर्ड से क्वेश्चन जो शुरू होंगे उनको हम इसी तरह चेंज करेंगे, डब्ल्यू एच क्वेश्चन वर्ड्स को उतार देंगे, बाकी जो पार्ट रिमेनिंग पार्ट है उस उसे हम असर्टिव सेंटेंस यानी स्टेटमेंट में चेंज करेंगे और तब देखेंगे रिपोर्टिंग वर्ब का अगर टेंस चेंज करने के लिए हो तो चेंज करेंगे। अगर यहाँ पे सेज होता तो हम इसे बिल्कुल चेंज नहीं करते, यानी टेंसेज में चेंज नहीं करते, बाकी सारे चेंजेस होंगे। एक क्वेश्चन और इसमें देखते हैं जो अक्सर कंफ्यूज कर सकते हैं, जैसे हो he said to me what is your name, Okay, तो सेम सेम होगा, he asked, यहाँ पे आस्क्ड को ट ट का साउंड आएगा, he asked, he asked me what is your name. Your name को चेंज करेंगे तो your name is में ऐसे स्टेटमेंट बनेगा। ओके, तो your name is, अब योर जो है your adjective है, पॉजेसिव एडजेक्टिव है सेकेंड पर्सन का, ये चेंज होगा रिपोर्टिंग वर्ब में जो ऑब्जेक्ट हो, तो मी है तो मी का जो है पॉजेसिव एडजेक्टिव हम देखेंगे तो माई हो जाएगा, तो what my name, और इज है यहाँ पे तो is past tense के हिसाब से वॉज हो जाएगा। तो ऐसे हम चेंज करेंगे। ओके, उम्मीद करता हूँ ये काफ़ी वीडियो अच्छी रही होगी। Thanks for watching.